नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Tak, आपके साथ मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। Delhi में अगर कहीं एक जनवरी के पहले आग लगती थी तो वहाँ पर फायर ब्रिगेड की गाड़ी पहुँचने में सात से दस मिनट लगते थे। एक जनवरी के बाद धीरे धीरे ट्रैफिक पर ऑड एंड इवन की वजह से जो असर हुआ है, अब वो टाइम है दो से पाँच मिनट। एंबुलेंस पहुँचने में अब पाँच से दस मिनट का वक्त लग रहा है। क्या odd and even formula Delhi में हिट है, लेकिन pollution घटाने के लिए क्या ये फिट है? इसी पर आज हम करेंगे चर्चा। कई खास मेहमान हमारे साथ हैं, Delhi के लोग हमारे साथ हैं, तो पहले तो तालियों से अपना स्वागत कर लीजिए। Delhi के लोग आज दागेंगे सख्त सवाल और इन नेताओं को देना होगा जवाब। जेपी अग्रवाल जी हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता है, तालियों से स्वागत कीजिए इनका। आशुतोष जी Aam Aadmi Party की तरफ से हमारे साथ है, विजेंद्र गुप्ता जी बीजेपी की तरफ से हमारे साथ है, अनुमिता रॉय चौधरी जी सीएससी की तरफ से हमारे साथ है। pollution कंट्रोल में क्या असर हुआ है ये इनसे जानेंगे क्योंकि फैक्ट्स के साथ बात करेंगे, लेकिन सवालों की शुरुआत सबसे पहले आशुतोष जी आपसे करते हैं। पता आपको भी है कि ट्रैफिक पर असर हुआ है, pollution पर शायद वैसा नहीं हुआ है, तो पहले से पता नहीं था या फिर बाद में समझ आया, या फिर Aam Aadmi Party को पता है कि ट्रैफिक से कितना pollution परसेंटेज वाइज?
नहीं, मुझे लगता है कि ये चीज़ों का बहुत सरलीकरण है देखने के लिए। सबसे बड़ी बात यह कि Delhi के अंदर और आज़ादी के बाद एक सबसे बड़ी समस्या यह है कि यहाँ लोग पॉलिसीज़ तो आर्टिकुलेट कर लेते हैं, लेकिन पॉलिसीज़ के इंप्लीमेंटेशन में हमेशा प्रॉब्लम होती है। चाहे आप कोई भी एग्जाम्पल, स्वच्छ भारत का एग्जाम्पल ले लीजिए, जहां जिस फैनफेयर के साथ अनाउंस हुआ इंप्लीमेंट नहीं हुआ। तो हमारी सबसे बड़ी समस्या ये थी कि हमें लोगों को साथ में लेकर चलना है, लोगों का जो माइंडसेट है उसको बदलना है, और लोगों का सपोर्ट होगा तो हम pollution के मसले पर और बहुत कड़े कदम ले सकते हैं। दूसरी बात, जहां तक आपने कहा pollution कम, कम नहीं हुआ, pollution हमारे साथ साइंटिस्ट हैं, वो आपको बताएंगे pollution कितना कम हुआ कितना कम नहीं हुआ है। हाँ, जो लोग ये कह रहे थे कि pollution Delhi से पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा, वो शायद इस ऑड एंड इवन स्कीम को पूरी तरीके से समझ नहीं पाया, ऐसी उनसे गलती हुई। लेकिन मैं एक बात और कहना चाहूंगा, ऑड एंड इवन सिर्फ एक इमरजेंसी प्रोविजन है, ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है।
ठीक ठीक है, एक बार यहां पर एक छोटा सा पोल कर लेते हैं। आप में से कितने लोग मानते हैं कि ये फॉर्मूला पूरी तरह से Delhi में हिट रहा है? हाथ उठाइए। बटा है, लेकिन काफी लोग ये मान रहे हैं कि फिट है। आप हाथ उठा दीजिए जो कह रहे हैं कि ये हिट नहीं रहा है। तो ये बोलने वाले कम लोग हैं, कुछ लोग इधर हैं, तो अपने सवाल आशुतोष जी के लिए तैयार रहिएगा। मुझे पता है आप लोग सवाल तैयार रखेंगे, लेकिन अब मैं आपके पास एक बार आना चाहती हूँ गुप्ता साहब। <clears throat> स्वच्छ भारत, झाड़ू लीजिए, फोटो खिंचाइए, कहानी खत्म। यहां पर कम से कम लोग समझ तो रहे हैं कि हम जहर को सांसों में ले रहे थे और लोगों ने यह तय किया कि सरकार एक फॉर्मूला लेकर आई है, उसको किए। फर्क दिखता है आपको?
देखिए, मैं दो बात आपको स्पष्ट कर दूं। पहला इशू है pollution.
हम्म
pollution के के सॉल्यूशन हम ढूंढ रहे हैं, ठीक है ना। और जो pollution का सॉल्यूशन हमने कोशिश की Odd Even का, वो आउटकम हमारा साइड इम्पैक्ट बन के निकला कंजेशन पर। pollution से नहीं, नहीं नहीं एक मिनट एक मिनट, pollution मेन इशू है और pollution को कम करने के लिए जो भी कोर्ट ने बोला था और जो भी Delhi की पोजीशन है, जिस तरह की डेंजरस सिचुएशन है, उसमें सरकार ने पिछले एक महीने में सिर्फ odd even odd even odd even में घुमा दिया।
उससे कोई दिक्कत नहीं है सर, ट्रैफिक
एक भी स्टेप डस्ट को कम करने के लिए, रोकने के लिए या बाकी कोई और pollution को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने पिछले एक महीने डेढ़ महीने में कोई कदम नहीं उठाया।
मतलब जेपी जी के पास मुझे आने दीजिए। जेपी साहब पहले तो बता दीजिए आप कहाँ खड़े हैं। फॉर्मूला हिट है, सड़क में आने में दिक्कत तो नहीं हुई होगी? आज थोड़ा ट्रैफिक लोगों को कम मिल रहा है, लोग खुश हैं।
मैं दो चीज मैं दो चीज़ के बारे में कह देता हूँ। पहला ये कि अगर सरकार कोई भी कड़ा कदम उठाती है हम उसके साथ हैं, क्योंकि ये लोगों के जीवन और बच्चों के ज़िंदगी का सवाल है कि उनके फेफड़े या हेल्थ पे असर ना पड़े।
ठीक है,
सौ फीसदी हम उनके साथ हैं। नंबर दो,
ये अच्छा हुआ जेपी साहब ने कुछ किया भी नहीं अपनी सरकार में, आप लोगों ने ताली उनके लिए बजा दी।
नहीं, मुझे लगता है इन्होंने बहुत जल्दी में एक कदम उठाया और वो जो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज होता है ना, काम किसी तरफ करना चाहते थे, हो गया किसी तरह, बहुत अच्छा हो गया, लोग ट्रैफिक से खुश हैं। लेकिन pollution वाले मामले पे अगर ये पहले स्टडी कर लेते, ट्रैफिक से होने वाला pollution 40 परसेंट है, 100 प्रतिशत टोटल pollution का, और उसमें गाड़ियों का pollution 20 परसेंट है जो तकरीबन 5 परसेंट या 6 परसेंट होगा। अगर आधी गाड़ियां आप बंद करते हैं तो सिर्फ 3 या 4 परसेंट pollution का फर्क पड़ेगा। तो pollution के लेवल पे फेल हो गए, लेकिन ट्रैफिक वाले पे ये ट्रैफिक पुलिस का काम इन्होंने अब बहुत आसान कर दिया, ये मैं कहना चाहता हूँ।
ट्रक्स को नहीं छोड़ दिया इन्होंने, मोटरसाइकिल को छोड़ दिया।
Pollution कम हुआ, लेकिन जो सबसे ज़्यादा लोगों को इसका महत्व नज़र आया वो था कि सड़कों के ऊपर कंजेशन कम हो गया, सड़कें खाली हो गई Delhi की। जहां लोग एक घंटे में पहले पहुंचा करते थे वो आधे घंटे में पहुंचने लग गए।
मोटी मोटी भाषा में अगर आप समझा सके, क्या चौदह दिन बहुत कम है pollution पर असर के लिए? ए, क्या असर हुआ है पीएम 2.5, पीएम 2.10, अगर आप मोटी भाषा में लोगों को बताएं।
देखिए, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अभी जब प्रदूषण की मात्रा मानक से कई गुना ज़्यादा है, तब उस वक्त हमें इमरजेंसी एक्शन हमें लेना है, पूरी दुनिया में लिया जाता है।
हाँ। ठीक है, मतलब सीएससी भी ये रेकमेंड कर रही थी।
पर ये जी, आई मीन हम इमरजेंसी एक्शन को रिकमेंड कर रहे हैं, इन्होंने चुना है odd and even scheme को।
ठीक है,
अब उसका जब असर हम देख रहे हैं, अगर आप आंकड़े देखें नवंबर, दिसंबर और फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी का, फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में जब टेम्परेचर गिरी, हवा बंद और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, इन हाल जब ऐसी हालत होती है प्रदूषण की मात्रा और भी ऊंचाई तक जाती है। पर इस बार हमने देखा जिस ऊंचाई तक फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में pollution पहुंचा, वो जो पिछले जो नवंबर और दिसंबर में जो ऊंचाई हमने देखी है उससे काफ़ी कम था। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम कुछ भी नहीं करते तो जो प्रदूषण की जो मात्रा होती वो और भी खराब होती। तो ये जो हम रोक पाए हैं ये एक बहुत बड़ा एक जन सेहत का एक मुद्दा है, क्योंकि जो इमीडिएट इम्पैक्ट होता है सेहत के ऊपर वो बहुत ही खराब है।
ठीक ठीक है, अब मैं लोगों के सवाल लेना चाहती हूँ, अपना हाथ उठाइए, मैं सवाल पूछे साहब।
मैम pollution पे इम्पैक्ट आपने डेफिनेटली कहा है, लेकिन एक मैं चीज़ कहना चाहूँगा कि जैसे टू व्हीलर्स पे कोई आपने प्रतिबंध नहीं लगाया है, और अगर हम देखें रोड पे मैक्सिमम अगर कार के कंपैरिजन में टू व्हीलर्स बहुत ज़्यादा हैं, और टू व्हीलर्स की भी बात करूं उसमें भी स्कूटर्स, चेतक एक जो स्कूटर है जो सबसे ज़्यादा pollution करता है वो हद से ज़्यादा रोड पे है। दूसरी चीज़ जो है इसकी वजह से एक माल प्रैक्टिस मैं कहूँगा जो शुरू हो गई है वो क्या है कि लोग अपने नंबर प्लेट के साथ छेड़खानी कर रहे हैं, उसके नंबर्स बदल रहे हैं, तो इसके अगेंस्ट क्या एक्शन है?
हम्म, ठीक है। मोटरसाइकिल वाले आपके वोट बैंक है।
नहीं, मोटरसाइकिल वाले हमारे वोट बैंक नहीं। इनफैक्ट जब हम लोगों ने इस स्कीम के बारे में सोचना शुरू किया तब लोगों ने कहा था कि आप ये मत करिए क्योंकि पूरा का पूरा मध्यवर्ग जो है वो Delhi मध्यवर्ग बहुत ज़्यादा, वो आपसे नाराज़ हो जाएगा और आपकी, आपके लिए दिक्कत आएगी। हमने उस वक्त अगर वोट बैंक के बारे में सोचा होता तो हम शायद इसको इंप्लीमेंट भी नहीं करते, क्योंकि सबने कहा था कि असंभव है। बल्कि बीजेपी साथ में खड़े हुए हैं, इनके नेताओं ने कहा था एक दिन पहले कि ये तो अनप्रिपेयर्ड है और ये तो फेल होना ही है। आप 31 दिसंबर का अगर इनका स्टेटमेंट उठा लीजिए, सर एक मिनट सुनो, मैं सुनो, 31 दिसंबर का अगर स्टेटमेंट,
बीजेपी ने कहा, अरे क्यों आप ब्लेम गेम करते हो? यही तो पॉलिटिक्स करते हो आप, यही आपकी दिक्कत है।
अब देखो मैं, मैं
यहाँ पर आप एक एक एकेडमिक डिस्कशन करिए, ब्लेम गेम क्यों कर रहे हैं आप? बीजेपी ने कभी नहीं कहा, अभी भी नहीं हम कह रहे, बीजेपी ने कभी नहीं बोला।
सर, सर आप बोल रहे थे, मैं नहीं बोल रहा था, मुझे बोलने दो।
मैंने मैं खुद कह रहा हूं कि इस पर डिबेट होनी चाहिए,
मैं अब मैं
आप, आपने नहीं बोला था, आपने कहा था सक्सेसफुल होगा।
डिस्कशन होना। बिल्कुल, हमने हमने पहले कहा, आज भी वही बात कह रहे हैं, सस्टेनेबल मॉडल होना चाहिए, सस्टेनेबिलिटी पर
हाँ नहीं वो ठीक है,
हाँ मैं मैं
प्रश्न चिन्ह है
वो ठीक है,
कंप्लीट कर दूं, मैं कंप्लीट कर
ये है।
कंप्लीट कर लें। हम्म
उस दिन सबसे बड़ी चीज ये थी कि एक लोगों के मन में ये विश्वास पैदा करना कि ये लोगों की अपनी सेहत के लिए है, उनके अपने बच्चों के लिए है, उनकी आने वाली नस्लों के लिए। पहली बात ये थी, और इसलिए सबको इसमें सपोर्ट करना पड़ेगा। लेकिन हमको इस बात का भी अंदाजा था कि Delhi के अंदर जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो अचानक इतना बड़ा बोझ नहीं उठा पाएगा। अगर आप 30 लाख टू व्हीलर्स को अगर आप अचानक बंद कर देंगे, जिसमें 15 लाख बंद हो जाएंगे, तो आप अनबियरेबल हो जाएगा। तो हमारी पहली कोशिश होती है लोगों को साथ लेना, दूसरा लोगों के अंदर यह विश्वास पैदा करना कि इस स्कीम को लागू किया जा सकता है, तीसरा लोगों को अगले स्टेज के लिए तैयार करना, और हम उसमें पूरी तरीके से कामयाब रहे।
जेपी जी कुछ
मुझे लगता है आशुतोष जी ने गलत मतलब निकाल लिया मेरी बात का। मैं कोई इनकी तारीफ करने यहाँ खड़ा नहीं हुआ। मैं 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 सीधी मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि इन्होंने जो गलत किया वो ये किया कि आपने 20 परसेंट पे कंट्रोल करा, 80 परसेंट को खुला छोड़ दिया।
यही तो हम चाह रहे थे।
जो टू व्हीलर और स्कूटर है उनसे 33 परसेंट pollution होता है, जो थ्री व्हीलर है उनसे 30 परसेंट pollution होता है। जो ट्रक Delhi में घूम रहे हैं चारों तरफ हजारों की तादाद में, असली pollution उनसे होता है। तो अगर
इधर आइए, आइए, माइक पे बोलिए,
एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
है
माइक पे बोलिए, माइक पे बोलिए सर, आइए आइए आइए, माइक पे बोलिए, आइए, उठ जाइए।
इन्होंने अगर Odd Even फार्मूला लागू किया है तो आप उसके बारे में किंतु परंतु कर रहे हैं, लेकिन पंद्रह साल आपकी सरकार रही, आपने क्या किया उसका जवाब दे दो मेरे को।
हाँ। जी, मैं मैं वो भी बता दूँ सर, मैं अगर आप चाहते हैं तो मैं उस पर भी आपको पूरी डिटेल से तफ्तीश से समझा सकता हूँ। अगर सर एक मिनट मेरी आप मुझे बोलने तो दो। अगर सीएनजी बसेस कोई लाया था Delhi में तो कांग्रेस की सरकार लाई थी, कोई और दूसरी पार्टी नहीं लाई थी। जो सीएनजी की गाड़ियां शुरू कराई थी उनका रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ था, किसी ऑर्डर से हुआ, हुआ तो हमारी हुआ तो हमारी सरकार में।
वो तो हाई कोर्ट के ऑर्डर से था।
पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर जो असर है उस पर एक सवाल पूछ लेते हैं आप लोगों से। आप लोगों को लगता है कि मेट्रोज में बहुत ज्यादा भीड़ थी, दिक्कत हो रही थी आने जाने में? कितने लोग ये मानते हैं? हाथ उठाइए, हाथ उठाइए। तो ज्यादा से ज्यादा लोग ये मानते हैं, लेकिन इसके बाद मैं अगला सवाल लूंगी। सवाल पूछिए प्लीज।
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको Aam Aadmi Party को thank you करना चाहूँगी कि एटलीस्ट उन्होंने जनता के बारे में सोचा। पर क्या आपको ये नहीं लगता कि आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट को रेडी करने के बाद ये प्लान कर सकते थे तो वो ज़्यादा अच्छा होता?
तो बेटा आपने जो कहा हम भी इस बात से अवगत हैं, लेकिन कोई सरकार एक साल के अंदर छह महीने के अंदर पब्लिक ट्रांसपोर्ट को सडनली नहीं इंप्रूव करेगी।
कूड़ा जगह जगह पे पड़ा हुआ है, जगह जगह गार्बेज के वो बनाए हुए जगह, कितनी बदबू आती है, उसे क्या pollution नहीं फैलता?
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए सब, सब यहाँ अंजना जी रोक देंगी मुझे क्योंकि सफाई मुद्दा नहीं है यहाँ, लेकिन मैं इतना कहूँगा कि सफाई
उसके उसके लिए आपने क्या किया है बताइए आप? pollution तो फैल रहा है ना उसे।
नहीं, वो नहीं रोकेंगी
नहीं, मैं नहीं रोक रही।
एक एक उम्मीद जगी है, लोगों में बहुत अवेयरनेस आई है और हम सब लोग अवेयर हुए हैं और सैनिटेशन को लेकर के स्कूल्स में, कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूशंस में, ऑफिसेज में, घरों में, घरों के बाहर लोग बहुत अवेयर हो रहे हैं और मैं होपफुल हूँ, आप भी ज़रूर होपफुल होंगे।
हालत वही है सर। सफाई कहाँ हो रही है तो बताइए ना आप।
एक दिन निश्चित आएगा जब सैनिटेशन को लेकर के हमने जो मुहिम चलाया है वो पूरी तरह सक्सेसफुल होकर के सामने आएगा।
जगह जगह जहाँ गार्बेज इकट्ठा होता है,
देखिए सर, मुझे पता था कि झाड़ू इनका इलेक्शन सिंबल है, लेकिन मुसीबत आपके लिए बनने वाला है।
बिल्कुल।
लोग कह रहे हैं सफाई पर सवाल क्यों नहीं दमका।
कूड़े के ढेर तो हर जगह बने हुए हैं, जहाँ कुत्ते
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
एक मिनट, सवाल।
कुत्ते सारे मुँह मार मार के सारे फैला रहे हैं उसको।
सर मेरा सवाल आशुतोष सर आपसे है, मेरे को ये पूछना है, अभी तो पंद्रह दिन हुए हैं, ठीक है, तो अभी लोगों के पास एक ही एक गाड़ी है, लेकिन धीरे धीरे टाइम बढ़ेगा तो वो दूसरी गाड़ी भी लेंगे, तो उसके ऊपर आप क्या करोगे फिर?
जी। नहीं देखो, जो आप कह रहे हैं कि ये स्टडी में भी आया है कि जब ऐसी सिचुएशन लंबे समय तक होती है तो लोग ऑल्टरनेट कार खरीदने लगते हैं, लेकिन ऑड एंड इवन पूरी दुनिया के अंदर कहीं भी तीन सौ पैंसठ दिन नहीं लागू होता। जहां तक मुझ-, मुझे याद पड़ता है, जहां तक मेरी स्टडी है, सिर्फ बीजिंग में जब ओलंपिक हो रहा था 2008 में तो तीन महीने एट स्ट्रेच लगा था। साओ पालो में ट्वाइस अ वीक है, बगोटा वंस अ वीक है, बगोटा में वंस ट्वाइस अ वीक है, दूसरे बहुत सारे देश है वहां पे भी।
आप 365 डेज लगाइए ना, जब सक्सेसफुल है तो उसको लगाइए, आप सक्सेसफुल है उसको करिए,
नहीं, महाराष्ट्र की सरकार बड़ाई कर रही है, आप ही की सरकार है,
अहमदाबाद, अहमदाबाद
मैं तो कह रहा हूं उसको करिए।
कह रहे हैं मुंबई में करेंगे, अहमदाबाद में करेंगे, होना चाहिए या नहीं आप बताइए।
देखिए अंजना जी आप कह रही हैं, आशुतोष जी कह रहे हैं, सक्सेसफुल है तो उसको बढ़ा दीजिए।
नहीं, मेरे और आशुतोष जी के कहने की नहीं, आप अपनी बताइए ना सर, सवाल तो आपसे पूछ रहे हैं।
किसके हम बता रहे हैं ना, हमारा तो कहना है अगर ये, अगर इसको ये, अगर ये इसको सक्सेसफुल मानते हैं तो इसको ये लागू करें, हम इनके साथ हैं।
आप बताइए मुंबई में और अहमदाबाद में होना चाहिए? हाँ, नहीं ये लागू करें। अरे ये मुंबई में ये कैसे लागू करेंगे?
ये, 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 ये बिल्कुल एक मिनट देखिए,
मुंबई में तो आपको लागू करना होगा। हाँ
नहीं, ये कह रहा हमारे यहां मत लागू करो, इनके राज्यों में नहीं लागू।
अभी, अभी ये इन्होंने, इनका कहना है कि हम, हम, हमारा ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल है, सस्टेनेबल है, तो हमारी इनको पूरी सपोर्ट है, आप इसको लागू कर दीजिए।
चलो मैं जवाब दे दूं विजयन
बताइए आप।
नहीं, मुंबई में
जी, मुझे
360, इनका कहना दुनिया में कहीं 365 डेज नहीं है, ये एक्सक्यूज है, लेकिन अगर ये Delhi में 365 डेज के लिए तैयार है तो हम इनके साथ हैं।
लागू करे नहीं करे?
मैं, मैं जवाब दे दूं विजयन जी, मुझे लगता है कि हम लोग Odd Even एक बहुत ही साइंटिफिक मसला है उस पर बात कर रहे हैं, उसको पॉलिटिकल तरीके से ना डील करें।
मैं पॉलिटिकल नहीं, मैं straight forward कह रहा हूं, अगर ये शोकेसिंग आपकी सक्सेसफुल हुई है तो आप इसको लागू करिए, मैं आपके साथ हूं।
Odd even, सर एक minute, sir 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 एक मिनट, सर जी एक मिनट, सर एक, सर जी मैं आपसे सुन तो लीजिए मेरी बात। आपकी समझ में कहीं कोई आपकी समझ में सब,
इस पर चुप क्यों हो जाते हैं आप? If and but आप कर रहे हैं, मैं नहीं कर रहा, मैं सीधा कह रहा हूं, अगर ये सक्सेसफुल है तो आप इसको सस्टेनेबल मॉडल है ये, तो इसी फॉर्म में जो आपने किया है तो आप इसको लागू कर दीजिए, हम आपके साथ हैं।
अच्छा मैं, मैं चुप रह, मैं चुप रहता हूं।
आप अब if and but क्यों कर रहे हैं
देखिए बीस साल से Delhi से बाहर है जनता विरोधी नीतियों की वजह से।
आप बताइए? मैं कह रहा हूं हम सपोर्ट दे रहे हैं,
एक चीज, एक चीज बीस साल नहीं बल्कि अब बाईस साल हो रहे हैं। इनका, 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 इनका जो गवर्नेंस था पांच साल के अंदर तीन मुख्यमंत्री बदल लिए और Aaj Tak जनता ने उनको रिजेक्ट कर दिया।
हम तो अपोजिशन है, फिर भी हम सपोर्ट दे रहे हैं आपको, आप लागू करिए, और आप चुप हो रहे हैं, कभी कुछ कह रहे हैं, कभी आप कहिए जनता को अभी ठीक है जी बीजेपी कह रही है
मैं दूसरी बात कह रहा हूं, मैं, मैं कह रहा हूं, मैं, मैं बीजेपी,
जवाब सुन ले, जवाब।
हम इसको बढ़ा रहे हैं, बढ़ाइए आप।
हाँ मैं बीजेपी, सर जी स्वच्छ भारत तो आपसे लागू नहीं हुआ और आप हमको, हमको गाली दे रहे हैं।
आप स्वच्छ भारत पे आ गए,
मैं कह रहा हूं कि पहली बात तो इसकी साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, और माफ करिएगा विजयन जी, आपकी साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग इसमें नहीं है। Odd and even, odd and even, odd and even formula जो है वो, वो अपने आप में एक इमरजेंसी प्रोविजन है।
आप excuse कर रहे हैं, मुझे, मुझे गाली दे रहे हैं और एक्सक्यूज कर रहे हैं, बताइए।
जब pollution बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और आज Delhi दुनिया का सबसे पोल्यूटेड शहर हो गया, तो उसको कम करने के लिए इमीडिएट कोई एक्शन ले।
फिर अंजना जी क्या चर्चा करा रहे हैं आप? ये खुद ही विड्रॉ कर रहे हैं, खुद ही विड्रॉ कर रहे हैं, फिर चर्चा हमसे, हमसे क्या कहलवा रहे हैं?
Odd Even का फॉर्मूला हिट हुआ है, Delhi की जनता ने साथ दिया है। शायद सरकार और नागरिकों के साथ मिलकर एक ऐसा एक्सपेरिमेंट इसे कहा जा सकता है जिसको देश के अन्य हिस्सों में भी क्या लागू किया जाएगा। तमाम सवालों के साथ वापस लौट रहे हैं इस कार्यक्रम में। मुझे पता है कि बहुत सारे 10 से 14 कुछ सजेशंस आप लोगों ने दिए थे जिसमें से पिक ये किया गया, क्या थे वो?
बिल्कुल। जो जो हम हमने बताया था कि आप इमरजेंसी एक्शन लें, पर उसके साथ साथ हमने ये भी कहा था कि आप इंटीग्रेटेड पब्लिक ट्रांसपोर्ट को स्केल अप करें, उसके साथ वॉकिंग साइकिलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाएं, गाड़ियों के ऊपर आप पार्किंग रिस्ट्रेंट लगाएं, टैक्स लगाएं, ताकि निजी गाड़ियों के ऊपर निर्भरता
हाँ। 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 वो नहीं किया इन्होंने, वो सब नहीं किया।
कुछ भी नहीं किया ना, एक्चुअली तो यही है।
को हम कम कर सकें। उसके साथ साथ जो बाकी प्रदूषण के जो सोर्सेज हैं, जैसे कंस्ट्रक्शन डस्ट, रोड डस्ट, आप ट्रैश बर्निंग, वो तो स्वच्छ भारत के साथ ही जुड़ा हुआ है, पूरी वेस्ट मैनेजमेंट के साथ जुड़ा हुआ है।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये सारे सोर्सेज के ऊपर हम लोगों ने हमारी एक्शन प्लान सरकार को दी
कंस्ट्रक्शन
मैडम इन्होंने
है।
डस्ट, निर्माण से गाड़ियों से कहीं ज्यादा pollution होता है, ये आंकड़ा तो आपको पता होगा सर।
सिर्फ Odd Even किया और कुछ नहीं किया बस, और अब उसको भी विड्रॉ कर रहे हैं।
थोड़ा तो इनको बोलिए थोड़ा चुप रहे बीच में, मतलब मैं भी बोल लूं, मतलब
अच्छा सर,
मैं तो आशुतोष जी इतना कह रहा हूं,
ठीक है हम छोटी पार्टी है, ये बहुत बड़ी पार्टी है, लेकिन बोलने का अधिकार तो लोकतंत्र में मुझे भी है।
सर विपक्ष की आवाज भी जरूरी है।
हाँ नहीं आवाज है
हाँ
वैसे ही विधानसभा
लेकिन बीच में ना, हाँ बीच
विपक्ष को तो हाँ वैसे ही दबाते हैं आप, यहाँ तो बोलने दीजिए।
में आप लोगों का कब्जा है, यहाँ तो
चिंता चिंता ना करिए, पंजाब में भी यही होने वाला है।
आशुतोष,
आ,
अब
आशुतोष जी जवाब
मैं
जेपी जी भी जागे हैं,
दें।
मैं जवाब दे दूं, आप आप
मैं एक, मैं आपसे पहले एक सवाल में एक,
इनको तो आपने गायब ही कर दिया, इनको
नहीं नहीं
ताकि इकट्ठा मैं,
यहाँ तो बोलने दीजिए।
पंजाब में भी यही होगा।
मैं इनके झगड़े में नहीं पड़ना चाहता। मैं, मैं ये सिर्फ जानना चाहता हूँ कि आपने जो, अ, मापदंड तय करे उसमें ट्रांसपोर्ट के अलावा जो इंडस्ट्री से pollution होता है, जो डस्ट से pollution होता है, कंस्ट्रक्शन से होता है जी, और ये, अ, जो आपके टावर लगे हुए हैं बिजली की जनरेशन से जो pollution होता है, जो आपके डस्टबिन वगैरह और जो गंदगी है जिसका जिक्र विजेंद्र गुप्ता कर रहे थे, उससे जो pollution होता है उसके ऊपर आपने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया।
निर्माण, निर्माण, कंस्ट्रक्शन, सबसे ज्यादा pollution उससे होता है।
अब मैं ये समझता हूँ कि आपने जो काम शुरू करा है, चलिए चाहे दो परसेंट के लिए करा, चार परसेंट के लिए करा, लेकिन अभी आपको पिचानवे परसेंट पे काम करना बाकी है। और मैं ये चाहता हूं कि आप कम से कम जनता के सामने उस बात को ज़रूर रखें कि आपने उन मुद्दों को क्यों छोड़ दिया। आज अगर डीपीसीसी का हाल देखें, जो Delhi pollution कंट्रोल कमेटी है, उसमें पूरे अफसर नहीं है, पूरे काम करने वाले लोग नहीं है। अगर आप उसकी तरफ ज़्यादा ध्यान दें, उस मैनेजमेंट को ठीक करें, तो और शायद चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। हम कोई हर वक्त आपकी, आपको गाली देने के लिए यहाँ नहीं खड़े। मैंने शुरू में ये कहा था कि आपका कदम सराहनीय है, आपने शुरुआत करी है, जो हमने शुरुआत करी थी उसे आगे बढ़ाया है, तो ये और आगे बढ़ाएंगे तो हम आपके साथ हैं।
मैं कम से कम एक एक बात तो अच्छी है कि जब जेपी जी ने हमको थोड़ा तो क्रेडिट दिया, चलो पाँच ही परसेंट दिया, कोई चिंता की बात नहीं। हमने पहले दिन कहा था और आज भी कह रहे हैं कि ये अगर कोई कहे कि ऑड एंड इवन की वजह से Delhi के अंदर परमानेंटली pollution खत्म हो जाएगा, हम Delhi सरकार ने कभी ऐसा नहीं कहा। बाकी के जो फॉलो अप एक्शन हैं वो लिए जाने हैं, वो लिए जाएंगे। आपने कहा कौन कौन से और कदम उठाए, मैं आपको तीन चार गिना देता हूं। Delhi के अंदर जो ट्रक रात को नौ बजे एंट्री होती थी उनको रात को
वो आपने बता दिया था पहले।
पहले भी ग्यारह बजे था।
ग्यारह बजे हमने कहा, सुन, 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 नहीं नहीं कभी नहीं था, मैं बात मैं अभी बता रहा हूं आपको, नौ बजे था उसको ग्यारह बजे किया गया।
उसके अलावा हमने जो यूरो जोन यूरो सिक्स था उसको पोस्टपोन कर प्रीपोन करके हमने 2017 कर दिया, दो साल हमने प्रीपोन किया। इसके अलावा जो दो थर्मल पावर प्लांट थे जिनकी वजह से pollution बढ़ रहा था, उसमें से दो हमने बंद कराए और एक बदरपुर ने अपने आप को ठीक किया और करके अब वो परमिसिबल लिमिट्स में आते हैं।
महज एक सेकंड से भी कम समय में मौत ने उसे अपनी तरफ खींच लिया। एक इंसान के इतने टुकड़े हो गए कि पूरी लाश भी बरामद न हो सकी। मुंबई एयरपोर्ट पर एयर इंडिया का विमान उड़ान भरने की तैयारी कर रहा था, लेकिन उससे पहले।
So, guys, do you know why he's Kukkad Kamalda? Because he's a Delhi boy.